लेटिस अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें नविमबई के मसहूर बिल्डर भूपेंश्रा गिरप्तार 15 फरवरी तक कश्टडी फरजी दस्तावेजों से किसानों की जमीन हडपने का मामला पूलिस की घेराबंदी में मूँ छुपाये जा रहे ये नविमबई के मसहूर बिल्डर भूपेंश्रा हैं इन पर लातूर जिले के किसानों के नाम पर फरजी दस्तावेज बनाकर जमीन हडपने कारोप है जिसे लेकर नावा सेवा पूलिस ने बुधवार को उन्हें गिरपतार किया है जोन टू के डेसी पी असोग दूधे ने बताया कि शा को 15 फरवरी तक कस्टडी मिली है हलाकि बुधवार की देरात उन्हें तकलीब के बाद वाश्री के MGM अस्पताल में भरती करा दिया गया पुलिस आयुक्तियनुसार इस मामले में शाह से पहले तलाठी समय चार आरोपी पहले ही गिरपतार हो चुके हैं जबकि जाच में अन्य लोगों के शामिल होने के सबूत और दस्तावेज मिले हैं जिनकी जल्द गिरपतारी हो सकती है नावाशवा पूर्स्ट्रेशन में आफिंस रस्टर है अभी तक चार आरोपीयों को आरिस्ट किया है सब जेल में है और आज सुबह ही इसमें जो में बिल्दर है उसको भी आरिस्ट किया है कुल मिला के पांच लोगों को इसमें अरिस्ट किया है इसमें जो जमीन के बारे में जो वैवर हुआ है जमीन लेने के लिए किसान की जो जरूत किसान होना जरूरत है उसके लिए जो साथ बारा डाकुमेंट सब्मिट किया है वो फोर्ज डाकुमेंट सब्मिट किया है ला नाम से जमीन खरीद ली थी, फिर उनके यहां से, किसान से जो बिल्डर है, इन्होंने फोर्ज डॉक़्ुमेंट टायर करके जमीन ली थी, अब तक इसमें जो तरणी करके जो गाम करता है, वो इनवल था, उसको भारिश्ट किया है, जिनके नाम से यह जमीन की है, यह तरणी उनको 15 तारिक तक PC मिली है अभी इसमें और भी लोगों की शामिल है ऐसा यूडनस हमरे सामने आया है और बाकि जो लोग शामिल है उनकी खिलाब भी हम कारवा करने वाले हैं बताता हैं कि भुमिराज बिल्डर के मालिक भुपेंशा के खिलाब फरजी वाले के कई और मुकदमे भी चल लहे हैं पनवेल के वागी वली गाओं के किशानों ने भी उनके खिलाब फरजी दस्तावेजों के आधार पर जमीन हडपने का आरोप लगाया है किशानों की ओर से सिकायत करने वाले के कुमार ने बताया कि श्रा ने किसानों के साथ 12 में फेर फार कर बेलापूर के पार्शिक हिल पर सिटकों से जमीन ली जिस पर आज भुमिराज हिल्स का अंडरमार चलना है कि आज गिरफतार की और जब गिरफतार किये कोट ने इनको तीन दिन का रिमांड दिया रिमांड दिये खुद अपने यहान नहीं लेकर कि इनको व्याईपी ट्रीटमेंट देने लगे इसका लेंड स्कैम हुआ है, यह 600 करोड का लगभग जमीन था, जिसको इन लोगों ने बहुत लेस वैल्यू में खरदा है, और यह मैटर हम लोगों ने एडी में डाला था, चुकि यूनुस और इकबाल मिर्ची, जो इंटरनास्टल ड्रग माफिया है, उनके साथ एडी अभ इसका क्या रोल बनता है, इसका जाज करना बहुत जरूरी है, ब्यूरो रिपोर्ट, टीबी ओन इंडिया